एक भिन्न का एक पूर्ण संख्या से भाग। आइए अब हम एक प्रश्न को हल करने का प्रयास करते हैं। यदि 10 सेंटीमीटर लंबाई के एक कलर पेपर को दो बटा पाँच सेंटीमीटर की लंबाई की समान छोटी स्ट्रिप्सों में विभक्त किया जाता है, तब हमें कितनी स्ट्रिप्स प्राप्त होंगी? दो बटा पाँच का व्युत्क्रम पाँच बटा दो है तो दस भाग दो बटा पाँच बराबर दस गुणा पाँच बटा दो। इससे पचास बटा दो प्राप्त होता है। भिन्न को सरल करने पर हमें पच्चीस प्राप्त होता है। इस प्रकार एक पूर्ण संख्या को किसी भिन्न से विभाजित करने के लिए उस पूर्ण संख्या को उस भिन्न के व्युत्क्रम से गुणा करते हैं। एक और तीन बटा पाँच भाग सात बराबर क्या होगा? आइए हम सर्वप्रथम मिश्रित भिन्न को एक विषम भिन्न बनाते हैं। हमें आठ बटा पाँच भाग सात प्राप्त होता है। ये आठ बटा पाँच गुणा एक बटा सात के बराबर है, क्योंकि एक बटा सात सात का व्युत्क्रम होता है। उत्तर के रूप में हमें आठ बटा पैंतीस प्राप्त होता है।